नमस्कार व्यूअर्स, हीरो मोटोकॉर्प की एजेंसी कैसे लें, आइए आज इस विषय पर चर्चा करते हैं। देखिए सज्जनों, हीरो मोटोकॉर्प दुनिया की टॉप बाइक कंपनी है। ये पहले हीरो होंडा और हीरो दोनों मिलाकर के हीरो होंडा नाम से अपनी बाइक्स वगैरह बेचते थे या कंपनी चलाते थे, मगर इन वर्षों में हीरो के नाम से ही हैं। अलग अलग दोनों कंपनियां हीरो और होंडा दोनों अलग अलग हो गई हैं। इसलिए अपन बात करते हैं कि हीरो मोटोकॉर्प की एजेंसी कैसे लेवें। देखिए सज्जनों, आजकल इलेक्ट्रॉनिक्स व्हीकल्स की बहुत ज़्यादा डिमांड है, इसलिए ये कंपनी आजकल इलेक्ट्रॉनिक व्हीकल्स भी बनाने लग गई है। ये स्कूटर और बाइक दोनों बनाती है और अच्छा बाज़ार पकड़ रखा है इसने, इसलिए आप ये एजेंसी लेकर के अच्छे पैसे कमा सकते हैं। अब बात करते हैं कि इसमें आपको क्या-क्या डॉक्यूमेंट्स की ज़रूरत होती है। यदि आप ये एजेंसी लेते हैं तो इसमें आपको कौन-कौन से डॉक्यूमेंट्स की ज़रूरत होती है, इनके ऊपर विचार करते हैं। पहला, आपको आधार कार्ड आपका ज़रूरी होता है, आपके पास होना ज़रूरी है। इसके बाद में दूसरा होता है आपका पास पैन कार्ड ज़रूरी है। और तीसरा, आजकल कोई भी बिजनेस आप करते हैं तो उसमें आपको जीएसटी नंबर लेना बहुत ज़रूरी हो जाता है। और चौथा मैं कहूँगा आपको एड्रेस प्रूफ देना पड़ेगा। एड्रेस प्रूफ के लिए कंपनी जब भी आपके पास कोई डाक वगैरह भेजेगी या पोस्ट वगैरह भेजेगी तो वो आपको अच्छे से मिल सकें, इसलिए आपको एड्रेस प्रूफ देना पड़ेगा। और तीन फोटो आपको अपनी छोटी जो पासपोर्ट साइज फोटो होते हैं वो आपको देनी पड़ेगी। ईमेल आईडी आपको देनी पड़ेगी, अपना मोबाइल नंबर भी आपको देना पड़ेगा और प्रॉपर्टी के डॉक्यूमेंट्स भी आपको देने पड़ेंगे। प्रॉपर्टी आपकी स्वयं की है तो स्वयं का डॉक-, वो डॉक्यूमेंट्स देने पड़ेंगे। यदि लीज पर है तो लीज के देने पड़ेंगे, या किराए पर है, रेंट पर है तो उसके देने पड़ेंगे। फर्म या कंपनी की डीड आपको बनानी पड़ेगी, कौन सी फर्म आपने बना रखी है और किस नाम से आप एजेंसी लेना चाहते हैं, उसका रजिस्ट्रेशन वगैरह किया हुआ है या नहीं है वो भी आपको दिखाना पड़ेगा। और ज़मीन आपकी लीज की या स्वयं की है वो भी आपको बतानी पड़ेगी। इसमें आपको एक ऑफिस खोलना होता है और सर्विस स्पेस भी आपको चाहिए और आपके जो क्लाइंट्स वगैरह आएंगे उनके लिए बैठने के लिए भी जगह चाहिए। तो अब बात करते हैं कि इसमें आपको ज़मीन की कितनी रिक्वायरमेंट होती है, यानी कितनी ज़मीन आपको चाहिए होती है। तो इसके लिए मैं कहूँगा आपको किसी नेशनल हाईवे रोड के ऊपर कम से कम चार हज़ार स्क्वायर फीट के आसपास का एरिया ज़रूर आपको चाहिए। इससे ज़्यादा भी होता है तो कोई दिक्कत नहीं है, क्योंकि आपको कम से कम सौ बाई एक सौ तीस का प्लॉट तो आपको सौ बाई चालीस का या सौ बाई पचास का प्लॉट तो आपको चाहिए, और एक सौ तीस बाई चालीस का हो तो और भी ज़्यादा बढ़िया है, क्योंकि आपको सर्विस सेंटर भी बनाना होता है, आपको व्हीकल्स वगैरह जो स्कूटर हैं, मोटरसाइकिल हैं, वो खड़ी रखने के लिए भी चाहिए, क्लाइंट्स के लिए भी आपको एरिया चाहिए और ऑफिस बनाने के लिए भी चाहिए। तो इसके लिए आपको चार से पाँच हज़ार स्क्वायर फीट एरिया आपके पास हो तो ज़्यादा बढ़िया रहता है। अब आपको करना क्या होता है, कंपनी की वेबसाइट पर आप जाइए और आजकल ऑनलाइन का ज़माना है तो आप ऑनलाइन अप्लाई कर सकते हैं। जो डॉक्यूमेंट्स मैंने कुछ तो बता ही दिए हैं आपको, और फिर भी कोई डॉक्यूमेंट्स बचा हुआ रह जाता है तो वो कंपनी वाले आपको ऑनलाइन जब आप अप्लाई करेंगे तो वहाँ एग्जीक्यूटिव ऑफिसर होते हैं, वो आपको सारी बातें बता देंगे और फिर वो सर्वे करने के लिए आएंगे और सर्वे करने के बाद में आपको agency, यदि आप सारे कागजात वगैरह पुटअप कर देते हैं, जो भी उनकी मान लीजिए सिक्योरिटी डिपॉजिट वगैरह वो करवाते हैं, वो सारी आप जमा करवा देते हैं, तो फिर आपको ये agency दे दे दी जाती है। अब बात करते हैं कि इसमें आपको इन्वेस्टमेंट कितना करना पड़ता है। तो देखिए सज्जनों, यदि आप बड़े स्केल पर इसका बिजनेस करना चाहते हैं या ये agency लेकर के आप अच्छा बिजनेस कमाना चाहते हैं तो आपको चालीस से पचास लाख रुपए तो लगाने ही पड़ते हैं। और यदि आप छोटे स्केल पर करते हैं तो थोड़े में भी हो सकता है, या किसी कस्बे वगैरह में लेना चाहते हैं तो वहाँ भी हो सकता है, मगर कस्बे वगैरह में ज़्यादातर Hero Honda sorry Hero MotoCorp है, वो agency देती नहीं है। तहसील हेडक्वार्टर से क्वार्टर से नीची जगह कम देती हैं, यार या यदि वो agency देते हैं तो फिर वो सर्वे करके जाएंगे। यदि उनके सर्वे अधिकारी अप्रूव कर देते हैं तो आप वहाँ भी ये बिज़नेस कर सकते हैं। इसलिए मेरी चैनल dosathitv को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकॉन को ज़रूर दबा दीजिए ताकि नोटिफिकेशन के द्वारा प्रत्येक वीडियो आपको सबसे पहले आपको मिले। वीडियो पसंद आता है जितने भी आपके रिश्तेदार हैं उन सबको भेजिएगा और जितने भी आपके दोस्त हैं उन सबको भेजिएगा, क्योंकि बिजनेस का आइडिया हर आदमी को चाहिए। जो भी आदमी बिजनेस करना चाहता है उनको सबको इस business idea की ज़रूरत है, इसलिए आप उन्हें भेज सकते हैं। वीडियो पसंद आता है तो लाइक और शेयर ज़रूर कर सकते हैं और कमेंट्स के द्वारा मुझे बता सकते हैं कि आज का वीडियो आपको कैसा लगा। नमस्कार।